दोस्तों, क्या हाल चाल है? आज हम बात करने जा रहे हैं why birds don't get electric shock, यानी Prindo ko current नहीं, क्यों नहीं लगता। ये परिंदे बैठे होते हैं ये तारों पे, ठीक है, फेज़ न्यूट्रल, ये तीन फेज़ हैं, इसके साथ ये न्यूट्रल है आर वाई बी। तो या परिंदा हमारा इस पे बैठा होता है फेज़ पे, तब भी इसे नहीं current पड़ती, इस पे बैठ जाए तब भी current नहीं पड़ती, इस पे बैठ जाए तब भी नहीं पड़ती, इस पे बैठ जाए तब भी नहीं पड़ती। तो उसे current क्यों नहीं पड़ती, इसकी वजह हम जानेंगे। तो इसका एक सादा सा हल ये है कि आप, आपसे अगर सवाल पूछा जाता है ये, तो आप उसका सादा जवाब देंगे कि current हमें इंसानों को या किसी भी चीज़ को, परिंदे को, जानवर को उस वक्त तक नहीं पड़ेगी जब current का पाथ मुकम्मल नहीं होगा। मिसाल के तौर पे current यहाँ से जा रही है, ठीक है, current जा रही है, तो ये हमारी बॉडी आ गई, इंसान का जिस्म आ गया, यहाँ से आकर टच हो गई, ठीक है, लेकिन वापसी का इसे कोई रास्ता ही नहीं मिला, ये न्यूट्रल है, ठीक है, ये फेज़ है, तो यहाँ से हमारे जिस्म के अंदर तो आ गई है, लेकिन उसे वापसी का रास्ता ही नहीं कोई मिल रहा, तो current हमें नहीं पड़ेगी, यानी current हमारे अंदर से नहीं गुजरेगी। तो यही चीज़ जो है वो Prindo पे अप्लाई होती है। तो परिंदे बैठे होते हैं एक वक्त में, ठीक है, इस तार पे परिंदा बैठा है, तो इस वक्त ये किसी दूसरी तार के साथ अटैच नहीं है। जैसे ही ये किसी दूसरी तार के साथ अटैच होगा तो इसे current लग जाएगा, क्योंकि current यहाँ से चलेगी, ठीक है, यहाँ से होती इसकी बॉडी से होके ये दूसरे फेज़ में जाके अपना रास्ता मुकम्मल कर लेगी। इसी तरह ये फेज़ और न्यूट्रल के दरमियान में भी जब लग जाएगी तो इसे current पड़ जाएगा, ठीक है, यानी दो तारों के दरमियान जब ये बैठेगा तो current पड़ जाएगा। अक्सर ऐसा होता है, ये जो पोल है हमारे ना, ये फेज़ न्यूट्रल जा रही है फेज़, तो परिंदा यहाँ पे बैठा होता है, इसकी जो पूंछल है ना वो गलती से ये खंबे के साथ अटैच हो जाती है। तो इस सूरत में क्या होता है, ये जो current आया यहाँ से आया, इसकी बॉडी से होके वापस ये यहाँ पे अर्थ हो गया, ठीक है, यहाँ से वो सब स्टेशन में current चल जाती है। तो इस तरह ये जो एक मुकम्मल पाथ है ना, क्लोज पाथ बन जाता है, current का क्लोज पाथ बन जाता है ना हो। तो इसी तरह जो बड़ी हाई वोल्टेज लाइनें होती हैं, ठीक है, ट्रांसमिशन लाइंस, इनमें भी ऐसा ही होता है, ठीक है। ये परिंदे बड़ी बड़ी लाइनों में लाखों वोल्ट होते हैं, 500 के वी यानी 5 लाख वोल्ट, चार लाख वोल्ट, दो लाख बीस हज़ार वोल्ट, दो सौ बीस के वी, इस तरह बहुत ज़्यादा वोल्टेज होते हैं, तब भी उन्हें current नहीं पड़ता। उसकी वजह यही होती है, वो सिर्फ एक तार पे बैठे होते हैं जबकि दूसरी तार पे नहीं बैठे होते। जैसे ही वो दूसरी तार के साथ टच होंगे तो वो वैसे ही उड़ जाएंगे। इसके अलावा अगर वो अर्थ के साथ भी अटैच हो जाते हैं तब भी पाथ मुकम्मल हो जाता है, तब भी वो मर जाएंगे।